तो गाइज़ आज हम प्लान देखेंगे 28 फीट बाई 45 फीट का। यानी आज हम घर का नक्शा देखेंगे जिसकी चौड़ाई 28 फीट की है और जो लंबाई है हमारी वो 45 फीट की है। तो बेसिकली जो ये हमारा घर है, इसमें तीन साइड रोड है, दो साइड हमारे कॉर्नर हाउस प्लॉट है तो फ्रंट में और यहाँ पे राइट साइड में दो साइड आपके प्रॉपर रोड आएँगे और बैक साइड में आपको छोटी सी गली मिलेगी जहाँ पे आप वेंटिलेशन के लिए विंडो ओपन कर सकते हैं। तो गाइज़ हमारा ये फ़र्स्ट फ्लोर का प्लान है। ग्राउंड फ्लोर के प्लान में पूरा पार्किंग एरिया है तो आप ग्राउंड फ्लोर में आराम से तीन कार पार्क कर सकते हैं और तीन से चार बाइक आराम से पार्क कर सकते हैं और बैक साइड के एरिया को आप गैरेज के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद हमने यहाँ पे स्टेयर्स दी है ग्राउंड में, जो कि ऊपर फ़र्स्ट फ्लोर में ओपन होगी। तो आप देख सकते हैं हम यहाँ से ऊपर चढ़ेंगे और यहाँ से वापस ऊपर सेकंड फ्लोर पे चले जाएँगे। तो यहाँ पे चार फीट चार इंच का पैसेज दिया है, जिससे हम एंटर करेंगे लिविंग रूम के अंदर। लिविंग रूम का जो साइज़ है वो 27 फीट बाई 12 फीट का है, यानी जो इसकी चौड़ाई है वो 27 फीट की है और जो ये इसकी लंबाई है वो 12 फीट की है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने पूरा लिविंग एरिया दिया है, आपका यहाँ एल शेप में सोफा हो जाएगा, सामने आपकी टीवी यूनिट हो जाएगा। और उसके साथ आप देख सकते हैं लेफ्ट साइड में हमने बड़ा सा डाइनिंग टेबल बनाया है, जहाँ पे आपके छः लोग की आराम से सिटिंग हो जाएगी और यहाँ कॉर्नर में आपका वॉश एरिया भी हो जाएगा, वॉश बेसिन भी हो जाएगा। लिविंग रूम को एंजॉय करने के लिए यहाँ पे हमने बड़ी सी विंडो दी है, उसके आगे आपको बालकनी मिलेगी थ्री फीट की, जहाँ पे आप सिटिंग भी इंजॉय कर सकते हैं। लिविंग रूम से हम इस तरफ आएँगे तो आपको ये पैसेज मिलेगा। पैसेज के अंदर यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टोर रूम दिया हमने, eight feet seven inch by six feet six inch का आएगा। तो आप ये स्टोर रूम भी यूज़ कर सकते हैं। इसके आगे पैसेज में आपको किचन एरिया मिलेगा। किचन जो है हमने थोड़ा छोटा बनाया है, बेसिकली हमको यहाँ पे तीन bedroom चाहिए था, इसलिए हमने किचन का साइज़ रखा है नौ फीट एक इंच बाई सात फीट दस इंच का। तो भी आपको इतना छोटा नहीं, आप यहाँ एल शेप में प्रॉपर प्लेटफॉर्म बना सकते हैं। यहाँ पे आप गैस वेंट रख सकते हो, उसकी वेंटिलेशन के लिए विंडो है जो कि हमारी डायरेक्टली ओपन होगी यहाँ स्टेयर्स में, और दूसरी वेंटिलेशन के लिए विंडो हमारी यहाँ पे है जो विंडो ओपन होगी ओटीएस के अंदर। तो आप देख सकते हैं ओटीएस भी हमने यहाँ प्रोवाइड किया है, जिसका साइज़ है दो फीट छः इंच बाई चार फीट छः इंच का। ओके, आप देख सकते हैं किचन एरिया हो गया। किचन के बिल्कुल सामने यहाँ पे डोर दिया है जो कि bedroom नंबर वन है। bedroom वन का जो साइज़ है ये मास्टर bedroom नंबर वन है। इसका जो साइज़ है वो तेरह फीट पाँच इंच बाई बारह फीट आठ इंच का है।
तो bedroom के अंदर आप आराम से यहाँ पे एक डबल बेड लगा सकते हैं, इस साइड आप पूरा कबर्ड लगा सकते हैं। और इसके अंदर वेंटिलेशन के लिए यहाँ पे ये विंडो दी है तो ये राइट साइड में ओपन होगी तो आपको प्रॉपर वेंटिलेशन मिल जाएगा bedroom के अंदर। उसके आगे आप देख सकते हैं कॉर्नर में ये दरवाज़ा दिया है जो कि हमारा टॉयलेट प्लस बाथरूम एरिया में आएगा। इसका साइज़ है चार फीट छः इंच बाई छः फीट छः इंच का। तो आपको यहाँ पे proper toilet plus bathroom area मिल जाएगा। इसके अंदर वेंटिलेशन के लिए यहाँ पे ये खिड़की दी है तो ये आपकी रोड साइड में ओपन होगी तो आपको प्रॉपर वेंटिलेशन मिल जाएगा। इसके आगे आप देख सकते हैं हमने यहाँ पे ये पैसेज दिया है। पैसेज के आगे यहाँ पे आपको एरिया मिल रहा है तो आप यहाँ पे मिरर लगा सकते हैं जिससे आपको ये एरिया थोड़ा सा बड़ा दिखेगा। और आप इस तरफ़ से देख सकते हैं दो दरवाज़ा हमने दिया है। तो एक दरवाजे से हम अंदर जाएँगे bedroom नंबर टू, यानी आप समझ सकते हैं मास्टर bedroom नंबर टू। इसका जो साइज़ है वो तेरह फीट पाँच इंच बाई ग्यारह फीट नौ इंच का आएगा। इसके अंदर भी आप एक प्रॉपर डबल बेड लगा सकते हैं, कबर्ड एरिया कर सकते हैं। और इसके साथ हमने यहाँ पीछे से बालकनी एरिया भी दिया है तो थ्री फीट आप एक्सटेंड कर सकते हैं बालकनी और आप पीछे का ये जो गली का व्यू है वो इंजॉय कर सकते हैं। और आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने डोर दिया है टू फीट सिक्स इंच का, बेसिकली मास्टर bedroom है तो attach toilet plus bathroom area आएगा। इसका साइज़ है तीन फीट छः इंच बाई सात फीट छः इंच का आएगा तो आपको proper toilet plus bathroom area मिल जाएगा। इसके बाद हमारा थर्ड bedroom आता है जो कि हमारा लास्ट मास्टर bedroom है। ये थोड़ा हमारा छोटा साइज़ का है बट आपको रेगुलर साइज़ मिल जाएगी, जो कि नौ फीट सात इंच बाई ग्यारह फीट नौ इंच का आएगा। तो इसके अंदर भी आप डबल बेड लगा सकते हो और कबर्ड आपका थोड़ा छोटा आएगा। इसके अंदर वेंटिलेशन के लिए यहाँ पे ये विंडो दी है जो कि इस साइड ओपन होगी तो आपको प्रॉपर वेंटिलेशन मिल जाएगा। और ये हमारा बेसिकली मास्टर bedroom है तो इसके अंदर भी हमने attach toilet plus bathroom area दिया है। तो गाइज आप सोच रहे होंगे मैंने तीनों के अंदर टॉयलेट प्लस बाथरूम एरिया दिया है, तो गाइज जो हमारे सब्सक्राइबर है उनकी डिमांड थी कि उनको तीन मास्टर bedroom चाहिए और एक लिविंग एरिया और डाइनिंग प्लस किचन चाहिए। तो हमने यहाँ पे ये तीनों मास्टर bedroom बनाया है। अगर आपको ये वाले bedroom के अंदर नहीं चाहिए आपको डब्ल्यू सी प्लस बाथ, तो आप इसे पूरा bedroom भी बना सकते हैं। इसके अंदर वेंटिलेशन के लिए यहाँ पे ये ओ टी एस दिया है, तो ओ टी एस में आपके विंडो ओपन होगी तो आपको प्रॉपर वेंटिलेशन मिलेगा। तो गाइज़ हमारा प्लान कंप्लीट हो गया है। कैसा लगा आपको प्लान प्लीज़ मुझे नीचे कमेंट करके बताइए। और हाँ गाइज़ अगर आपको भी आपका प्लान बनाना है तो प्लीज़ नीचे कमेंट करिए, तो आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से मैं प्लान बना के बहुत जल्द अपलोड कर दूंगा चैनल पे। So thank you guys for watching this video. Thank you.